हेलो गाईज, स्वागत है आपका क्रेटिविटी लवर्स में आज एके मैं आपके साथ इस काडिगन डिजाइन की वीडियो शेयर करने वाली हूँ इस काडिगन को देखिए हम दो सलाइओं पर बनाएंगे और सेफटी पिन की हेल्प से इसे बनाऊंगी इसके लिए कोई भी आपको सरकुल नीडल वगयारा नहीं है आपके पास सोटैंशल लेने की बिलकुँ जरूरत नहीं है दो सलाइओं पर भी ये बहुत अच्छे से बन जाएगा हम से सेफटी पिन की देखिए हेल्प ले लेंगे इसे बनाने के लिए तो आप सोच रहे होंगे कि सेफटी पिन से कैसे काडिगन बनाएगी वह आप देखेगा मेरी वीडियो में तो खुद बाखुद आपको समझा जाएगा तो चलिए शुरू कर लेते हैं जल्दी से इसकी वीडियो बेवी काडिगन के लिए देखिए सलाइवे मैंने 64 फंदे ले लिए हैं और यहां पर मैंने डिजाइनर फंदे डालने के बाद दोनों तरफ से उल्टी उल्टी रों बनाई हैं देखिए मैंने यह सीधी तरफ से हमारी 1, 2, 3, 4 चार धारियां आगी अब यह उल्टी तरफ है उल्टी तरफ से अब हमने यहां पर अपना बटन होल बनाना है तो बटन होल बनाने के लिए देखें पहले फंदे को मैं ऐसे उतारती आई हूँ आपने भी ऐसे उतार लेना है ऐसे फंदे उतारने से देखें यह बहुत सुंद्रे किनारी सी बन जाती है यो काडिगन में बहुत प्यारी लगती है बटन पट्टी के पास तो अब हमने देखे यहां पर एक दो तीन चार चार फंदे उल्टे बनाने के बाद देखे सलाइपर ऐसी धागा लपेट लेंगे ये पांच ये छे छे फंदे होगे हमारे उल्टे अब सारी रो ये ऐसे ही बनाकर हमने फंदे आप लेजीएगा इतने फंदे हां हमारे काफी होगे 0 से लेकर 6 महिने तक के बच्चे के लिए ठीक है तो अब हमने देखे यहाँ पर बटन होल भी बना लिया है अपना तो 6-6 फंदों की हमने यहाँ पर दोनों तरफ देखिए अपनी बटन पट्टी रख लेनी है यह हमारे 64 फंदे है चे-चे फंदों की बटन पट्टी रखेंगे तो 12 फंदे हमारे यह निकल गए 12 फंदे निकले तो 52 फंदे रहे गए हमारे पास और 52 फंदों को हमने अब यहाँ पर डिवाइड करना है बटन पट्टी वाले फंदे देखिए हमने पहले ही कर लिए है फंदे छह फंदे उसके बाद इकले फिर आगे वाले पंदे के बाजू के पीछे वाले पंदे के यह बटन पट्टी के तो यह रोब बहुत इंपर्ट है तो आप बहुत धान से देखिए गा इस रोब को क्योंकि यहीं पर अब हमने फंदों को डिवाइड करना है देखे यहां पर फर्स्ट फंदे को हमने उतार लिया फर्स्ट फंदे को उतार कर देखे धागा अपनी तरफ कर लेंगे और यह छे फंदे पहले उल्टे बना लेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे फंदे उल्टे बनाने के बाद हम धागा आप दूसरी तरफ कर लेंगे अब यहां पर आठ फंदे हम सीधे बना लेंगे एक, एक फंदा जादा बन गया दिखे यहां पर एक, दो, तीन, चार, पांच, छे अब धागा दूसरी तरफ करेंगे यहां पर एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ आठ फंदे सीधे बनाए आठ फंदे सीधे बनाने के बाद धागा अपनी तरफ कर लेंगे इस फंदे पर जाली डालेंगे इस फंदे को सीधा बना देंगे अब धागा फिर से अपनी तरफ करेंगे यहाँ पर हमने जाली डालनी है और यहाँ पर आठ फंदे फिर से सीधे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ देखिए यहाँ पर आठ फंदे सीधे बना लिए अब धागा अपनी तरफ किया अब यहाँ पर फिर से हमारी जाली डालेगी लेकिन उससे पहले आप देखिएगा छे फंदे हमारी यह बटन पटी के निकले आठ फंदे हमने अगले पल्ले के बनाए हैं आठ ही फंदे हमने बाजू के बनाए हैं लेकिन बाजू की तरफ देखिए यहां पर दोनों तरफ जाली डालेगी आगे वाले पल्ले में एक तरफ डालेगी और इधर वाले पल्ले में एक तरफ डालेगी पीछे वाले पल्ले में हमारे दोनों तरफ जाली डालेगी अब हमने फिर से धागा अपनी तरफ करना है आगे में देखिए हमने अगर आठ फं दे रखेंगे लेकिन उससे पहले देखें यहाँ पर हमने जाली डाली सीधा फंदा बनाया धागा अपनी तरफ कर लिया अब यहाँ पर फिर से हमने एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोधा, पंदरा, सोला सोला फंदे बनाने के बाद धागा अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा सीधा बनाएंगे, जाली डालेंगे धागा फिर से अपनी तरफ किया, जाली डाली, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, यह हो गे हमारे आठ फंदे बाजु के धागा फिर से अपनी तरफ यहाँ पर जाई डाली सीधा फंदा धागा फिर से अपनी तरफ एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ फंदे हो गए हमारे अब धागा अपनी तरफ कर लेंगे यह बटन पर टीके हमारे फंदे हैं जीने एक फंदा उल्टा अब यहाँ पर दो काई करेंगे देखिए यहाँ पर हमने जाली डाली थी ना दो काई कर देंगे दो, तीन, चार, पांच, और यह छे, अब यहाँ पर उल्टी तरफ से देखिए हमने सारे फंदे अपनी पूरी रो उल्टी उल्टी बना लेनी है उल्टी तरफ से हमारा कोई पैटरन नहीं दाए पूरी रो जाली वाली फंदों को भी उल्टा-उल्टा ही बनाते जाएंगे देखें उल्टी तरफ से पूरी रो उल्टी बना लिए सीधी तरफ से अब देखिए एक रो मैं आपको और डाल कर दिखा रही हूँ देखिए कैसे हमने इसे बनाना है बाकी की सारी रो सेम वैसे ही बंगती जाएंगे देखिए इस फंदे को ऐसे सीधे की तरफ ते उतारा धागा फिर अपनी तरफ कर लिया देखिए ये एक ये दो तीन चार पांच और ये छे छे फंदे पेटन बट्टी के बनाए दागा दूसरी तरफ किया पहले हमने यहां पर आठ फंदे बनाए थे सीधे आप नो बनेंगे क्योंकि एक फंदा हमारा जाली से बढ़ गया है तीन चार पांच छे साथ आठ और दिखिए एक फंदा जाली से बढ़ गया नो हर बार देखिए इसी फंदे पर हमने जाली डालने है धागा अपनी तरफ करते हुए से सीधा बना लेंगे धागा फिर से अपनी तरफ करेंगे फिर से हमने इसे सीधा बना लेना है इस फंदे के दोनों तरफ हमारी हर बार जाली आएगी और बाजू में देखिए इस तरफ भी ज चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, दस फंदे हो गए, देखिए बाजू के, अब फिर से धागे को अपनी तरफ करेंगे, इस फंदे को सीधा बनाएंगे, जारी डालेंगे, देखिए अगली वारिस में बारा फंदे हो जाएंगे, हर वार ऐसे ही फंदे बढ़ते रहे अब ये पीछे वाले पाट के हमारे फंदे हैं, दो, तीन, चार, पांच, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा, पंदरा, सोला, स्तारा, अठारा, बनाये थे थे न, दोनो तरफ से एक एक फंदा बढ़ता जाएगा, अप धागा अपनी तरफ करेंगे, जारी डाली यहाँ पर फिर से धागा अपनी तरफ फिर से यहाँ पर जाली डाली और यह फंदे हम सीधे बना लेंगे बिल्कुल असान देखें यह डिजाइन बता रही हूँ मैं आपको बिल्कुल असान तरीका दोस लाइयों पर गले से शुरू होने वाला हम काडिगन बनाएंगे जीरो से लेकर छे महीने तक के बच्चे महीने के बच्चे के लिए अब धागा अपनी तरफ फिर से जाली डाल दी और इस फंदे को सीधा बना लिया देखें यहाँ पर हमारी दो दो जाली आ गई है न और यह हमें टोटल पंदरा जाली आ हमें बनानी है तो तेरा बार हमें अभी और इसी तरीके से जाली बनानी है जैसे मैंने आपको न अब यहाँ पर देखें उल्टी तरफ से पूरी रो हमने उल्टी उल्टी ही बना लेनी है और सीधी तरफ से देखे यहाँ पर एक ये दो दो होगी न जालिया ऐसे ही हमने ये पंदरा जाली होने तक बनाना है तो पहले मैं इतना बना लेती हूँ फिर आगे दिखाती हूँ आपको देखे मैंने इसका इतना पार्ट बना लिया है जैसे मैंने आपको बोला था कि हमने पंदरा बार देखे ये जाली डालनी है लेकिन पंदरा बार जाली डाली थी मैंने तो उसके बाद देखे फंदे हमारे पूरे नहीं हुए थे तो इस जाली को मैंने 22 बार देखे बनाया है यहां से count परके दिखाती हूँ एक, दो, तीन, चार, पांट, छे, साथ, आठ, नो, तस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा, पंदरा, सोरा, सतारा, ठारा, उननीस, बीस, एकिस, बाइस, देखें बाइस वार पता कि आये फंदे सलाई में बहुत ज़्यादा हो गए हैं तो इसलिए ज़्यादा ऐसे में आपको खीचके नहीं दिखा सकती फिर इदर से फंदे हमारे निकल जाएंगे और इसका second part में मैं आखको बताऊंगी कि इसकी नीचे वाली body और बाजू वगरा हमने कैसे divide करने हैं इस cardigan को देखे मैं आपको दो स्लाईयों पर ही बना कर दिखाऊंगी दो स्लाईया और safety pin की जुरूरत पड़ेंगी हमें तो उसी से हम देखे काडिगन बनाएंगे बिल्कुल असान तरिके से इस cardigan को बनाओं कि आप किसी भी size में देखे अराम से बना सकते हैं इस cardigan को तो चलिए आज की वीडियो इतनी ही फिर मिलती हूँ आपको next वीडियो में अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो बताने का धंग अच्छा लगा हो तो प्लीज चैनल को जुरूर subscribe कीजिए वीडियो को like share करना बिलकुल मत भूलेगा फिर मिलती हूँ आपसे next वीडियो में बाबाई